Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्ड़बल देश में 70 साल बाद चीते के आगमन की तयारी अपने final stage में है, कोशिश की जा रही है कि 15 अगस्त 2022 तक यानी देश के 75 सुतनत्ता दिवस के मौके पर चीते भारत लाए जा सकें, गौर तलब है कि ये चीते Intercontinental Translocation Project के तहत मध्य प्रदेश के कुनो पालपूर नेशनल पार्क में लाए जाएंगे, ये नेशनल पार्क चंबल रीजन में स्थित है, इसलिए यहाँ पर चीतों को हुष्ट करने की परिस्थितियां मौजूद हैं, चीते साल 1952 में देश से extinct यानी विलुप्त घोशित किये गए थे, देश के लास्ट चीते की मौत साल 1947 में अविभाजि मद्ध प्रदेश के 36 गरह में हुई थी, इसलिए देश में चीतों को एक बार फिर से वापस लाए जाने के प्रयास किये जा रहे हैं, इस संबंध में भारत ने अफ्रीका के दोन देशों नामी भिया और साउथ अफ्रीका से बादचीत की है, लेकिन शुरुआत में जमीन पर फास्टिस्ट मैमल है, इसका वैज्ञानिक नाम एसी नौइकिस जुवैटस है, इसकी स्पीट 97 से 113 किलोमीटर प्रती घंटे तक हो सकती है, जंगल में इनका एवरेज लाइफ स्पैन 14 साल तक जबकि कैप्टिवीटी में 20 साल तक हो सकता है, आम तोर पर ये रह आनि प्रे कम हो जाने से विलुप्ति के कगार पर हैं, हाली में भारत के मुख्य नयाधिश एनवी रमन्ना ने भारत सरकार से क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को री एक्जामीन करने की बात कही है, इससे पहले जस्टिस संजे किशन कॉल और एम एम सुंदरेश ने एक नए बे क्रिया को आसान बनाया जा सके, दोनों ही फ्रेंट्स पर अंधाधुन तरीके से गिरफतारी और अंडर ट्रायल कैदियों के लिए बेल न मिल पाने की बात पर चिंता जताई गई है, मुख्य नयाधिश एनवी रमन्ना की मुताबिक हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में प्रोसेस ही पनिश्मेंट है, जेल में बंद 6.1 शुन्ने लाग कैदियों में से 80 फिस्दी अंडर ट्रायल हैं, भारत की जेलें अंडर ट्रायल कैदियों से भरी हुई हैं, इनमें से ज्यादा तर वे हैं जिनहें गिरफतारी की भी जरूरत नहीं थी, आपको बता दें कि इंडियन लीगल सिस्टम में बेल के लिए कोई अलग से कानून नहीं है, हाला कि बेल से संबंधित प्रावधान CRPC में और सजा के प्रावधानों की चर्चा IPC में की गई है, CRPC में अपराधों को बेलेबल और नौन बेलेबल में वरगी कृत किया गया है, सेक्षन 436 के मु देनी होती है, वहीं नौन बेलेबल ओफिंस में बेल को अधिकार के तौर पर क्लेम नहीं किया जा सकता, इसमें कोर्ट के पास दिश्क्रिशन होता है, सेक्षन 437 मजिस्टेट को या चिकाओं पर विचार करने का अधिकार देता है, लेकिन इसमें ऐसे अपराध शामिल न वक्ति, बीमार वक्ति और महिला को शामिल किया गया है, CRPC में उन प्रावधानों का भी जिक्र है, जिन में बेल कैंसिलेशन होना है, नीती आयोग और WFP यानि World Food Program Mapping and Exchange of Good Practices लांच करेंगे, इसका मकसद एशिया और अफ्रीका में मोटे अनाज को मेन स्ट्रिम में लेकर आ पादन और खबत को बरहाया जा सके, गौर तलब है कि WFP दुनिया की सबसे बड़ी मानुविय संस्था है, जो कि इमर्जेंसी के हालात में लोगों की खादे सहायता करती है, सतत विकास लक्ष दो में जीरो हंगर की बात की गई है, जिसे लागू करने में WFP प्रयासरत है, घोशित किया गया है, इससे मोटे अनाजों की मांग घरेलू और वैश्विक स्तर पर बढ़ी है, मोटे अनाज ऐसे खाद्यान होते हैं जिन्हें कम पानी और इंपुट्स की सहायता से उगाया जा सकता है, लेकिन इनमें पोशक तत्वों की मौजूदगी और स्वास्ति सं तमाम फायदे पाए जाते हैं, इन्हें सूपर फूट फूट फॉर्ट फूचर बताया जा रहा है, मोटे अनाजों में रागी, जौार, बाजरा और कोदो कुटकी जैसे फसलों को शामिल किया जाता है, मोटे अनाजों के उत्पादन के मामले में राजस्थान पहले स्था बीते दिनों तेलंगाना में एक रेरेस्ट फेनोमेनन देखने को मिला, दरसल तेलंगाना के जगतियाल इलाके में एनिमल रेन देखने को मिली, इसमें लोगों ने आसमान से बारिश के साथ मचलियों को गिरते देखा, ट्वीटर पर इसका वीडियो फूटेज भी होने वाला अपड्राफ्ट है, दरसल जब नदी या समुद्र के ऊपर बनने वाला थंडर स्ट्रॉम में अपड्राफ्ट के दौरान मचलियां, मेढक और ऐसे ही फ्लाइटलेस एनिमल्स कैप्चर हो जाते हैं, जो की बारिश के साथ नीचे आते हैं, बारिश के साथ नीच ही घटना टेकसास में देखने को मिली थी, साल 2010 में इस तरह के फिनोमेना को औस्टेलिया में देखा गया और New York Times की एक रिपोर्ट के मुताबिक होंडुरास में ऐसी घटना लगभग हर साल देखने को मिलती है, होंडुरास एक Central American देश है, आपको बता दें कि होंडुरास म में इस तरह की घटना होने के बाद इसके Scientific Regents पर बात की गई, उससे पहले इस कहानी को ही सही माना जाता था, कहानी के मुताबिक अठारोस पचास के दशक में एक Spanish पुजारी जोस मैनूल ने इस ख्शेतर पर दौरा किया था, यहां के लोग खाने के अभाव के चलते, भू पान के साथ छोटी मचलियां आस्मान से गिरने लगी, इसे लूविया डीप पेसेज यानी रेन ओफिश कहा गया, आईए नीज की शुरुआत करते हैं, प्रधार मंतरी स्री नरेंद्र मोदी ने 1857 की क्रांती के हीरो मंगल पांडे की जयनती पर स्रधानजली अर्पित की ह उनका जन्म 19 जुलाई 1827 को उत्तर प्रदेश में हुआ था, 1857 की क्रांती भारतिये सोतंतरता संग्राम में महत्वपून स्थान रखती है, इसी साल से भारतिये स्वाधिनता संग्राम की शुरुआत मानी जाती है, इस क्रांती के कई सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक का कारण रहे थे, लेकिन तातकाली कारणों में सैनिक कारण का सामिल होना जायज है, दरसल लौर्ड कैनिंग के काल में साल 1856 में The General Service Enlistment Act की घोशना की गई थी, इस एक्ट के मुताबिक भारतिये सैनिकों को ये स्विकार करना था, कि भारतिये सैनिकों को इध्ध के लिए नहीं कर सकते थे, वहीं भारतिये उस समय तक समुद्र यात्रा को पाप समझते थे, इसका विरोध हो ही रहा था कि कम्पनी ने सेना में इनफिल्ड नाम की रैफल लौंच की, जिसमें कार्तूस को मुह से खोलना पड़ता था, कहा जाता है कि इन कार्तूसों पर गाय और जिसमान दोनों भरक उठे, इन कार्तूसों के विरोध की पहली घटना बैरकपूर्चावनी में घटी, मार्च 1857 में मंगल पानने ने कार्तूसों के प्रयोक से इनकार करते हुए अपने अधिकारियों की हत्या कर दी, कहते हैं कि अंग्रेज उन्हें पकरने आये तो उन्ह निफासी की सजा दे दी गई, 1857 की ग्रांती की शुरुवात 10 मई 1857 को मेरठ में हुए स्चाइनिक विद्रोह से मानी जाती है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किंद्र सरकार द्वारा उनकी सिंगापूर ट्रिप की क्लियरेंस को डिले करने की बात कही है, दरसल उन्हें 31 जुलाई से 3 अगस्त के दोरान वर्ल्ड सिटी समिट में शामिल होना है, इससे पहले अक्टूबर 2019 में भी किंद्र सरकार ने उन्हें विदेश जाने की इजाज़त नहीं दी थी, इसके बाद से ही ये सवाल चर्चा में है कि मुख्यमंत्रियों को विदेश जाने के लिए किस क्लियरेंस की जरूरत होती है, 6 मई 2015 के एक सरकुलर के मुख्यमंत्रियों और राज्य और संघशासित प्रदेशों के मंत्रियों को किसी भी आधिकारिक या नीजी फॉरेन विजिट के बारे में किंद्रिय सचिवाले और विदेश मंत्राले को सुचित करना होता है, इस से पहले Political Clearance और Foreign Contribution Regulation Act Clearance जरूरी होती है, साथ ही राज्य के मुख्यमंत्रियों और मंत्रियों के मामले में एप्लिकेशन की एक कॉपी Department of Economic Affairs को भेजनी होती है, कौर तलब है कि Political Clearance विदेश मंत्राले से ली जाती है, ये केवल Public Servant के लिए ही नहीं, बलकि किसी भी Government Servant की Foreign Trip के लिए जरूरी होती है, इस मामले में निर्णे कई कारुकों को ध्यान में रखकर दिया जाता है, मसलन, इवेंट का नेचर क्या है, दूसरे देशों के Participation का स्थर और भारत के मेजबान देश के साथ रिष्टे कैसे हैं, अलग-अलग स्थर के Officials को अलग-अलग जगहों से Clearance लेनी होती है, केंद्रिय मंत्रियों को विदेश मंत्राले के अलावा प्रधान मंत्री से भी Clearance लेनी होती है, सुप्रिम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज़िस के मामले में नीजी विदेश यात्रा के लिए Clearance की जरूरत नहीं होती, लेकिन आधिकारिक यात्रा के लिए मुख्य नयाधिश के बाद Department of Justice से Clearance लेनी होती है, JNPT यानि जवाहर लाल नहरू पोर्ट देश का पहला 100% Landlord Major पोर्ट बन गया है, मुंबई स्थित JNPT सौव वैश्विक पोर्ट की लिस्ट में 20 नंबर पर है, देश के Leading Container Ports में से यह एक महत्पूर्ण पोर्ट है, Landlord Ports से मतलब Mixed Public Private Orientation है, इसमें Port Authority, Regulatory और Landlord Body के तौर पर काम करती है, वहीं Port Operations विशेश तौर पर कारगो हैंडिलिंग को नीजी कमपनियों के द्वारा अंजाम दिया जाता है, इसमें नीजी कमपनिया एक तरह से Port पर मौजूद अवसरचना और Services को Lease पर लेती हैं, आपको बता दें कि देश में कुल 13 Major Ports और लगभग 200 के करीब Minor Ports मौजूद हैं, Major Ports का Administrative Control Ministry of Shipping के पास है, वहीं Minor Ports की देखरेक राज्यों के Maritime Board के पास रहती है, यहाँ पर राज्य से मतलब है कि जिस राज्य के क्षत्र में Port स्थित है, महाराश्ट स्थित वाधवान Port 13 Major Port है, Ministry of Consumer Affairs के तहट Department of Consumer Affairs ने एक समीती गठित की है, समीती को Right to Repair के लिए एक Comprehensive Framework तयार करना है, प्रधार मंत्री स्री नरेंद्र मोधी द्वारा शुरू किये गए Life यानि Lifestyle for the Environment Movement को आगे बढ़ाया जाएगा, इस Framework को तयार करने का मकसद देश में भरती हुई E-Waste की चुनौती को कम करना है, साथ ही ग्रहकों को Discard and Buy New के बज़ाए Repair and Reuse का विकल्प मोहिया कराना है, रिपेर and Reuse की संकल्पना Sustainable Lifestyle को बढ़ावा देगी, ग्रहकों को Reasonable Cost पर अपने प्रोड़क्ट को रिपेर कराने की सहलुयत रहेगी, इसके अलावा Third Party Repair के क्लॉज के कारण इस से रोजगार के स्रीजन की संभावना जताई जा रही है, चुरुआती दौर में समीती ने Right to Repair के दिये Mobile Phone, Tablets, Automobile Sector जैसे खित्रों का चुनाव किया है, पैश्विक स्तर पर कई देशों, मसलन USA और UK ने Right to Repair को अपनाया है, Department of Commerce ने Special Economic Zone Rules 2006 में Work from Home का Rule नोटिफाई किया है, ये Rules सभी SEZ यानि Special Economic Zone पर लागू होंगे, इससे पूरे देश के सभी Special Economic Zone में इनिफार्मिटी लाई जा सकेगी, नए नियमों की मताबिक Work from Home को अब अधिक्तम एक साल के लिए कर दिया गया है, हालां कि किसी विशेश परिस्थिती में इसे एक साल के लिए Development Commissioner के द्वारा बढ़ाया जा सकता है, आपको बता दें कि SEZ किसी देश में ऐसा क्षेत्र होता है, जिसके नियम कानून उसी देश के अन्यक्षत्रों के मुकाबले ज्यादा लिबरल होते हैं, ACZ में नियमों को ज्यादा कंडियू से बनाया जाता है, जिससे FDI को एट्रेक्ट किया जा सके, भारत एशिया में ऐसा पहला देश था, जिसने EPJ यानि Export Processing Zone को महत्वत दिया था, एशिया का पहला EPJ साल 1965 में कान्डिला में गठित किया गया था, EPJ की कमियों को दूर करते हुए देश में अप्रेल 2000 में पहली बार SEJ Policy लॉंच की गई, National Geoscience Award 2019 CSIR National Geophysical Research Institute के वग्यानिक आनंद पी सिंग को दिया गया है, National Geoscience Award Ministry of Mines के द्वारा दिया जाता है, उन्होंने Southern Indian Shield Tekken Volcanic Province और राजमहल टैप्स के बारे में जानने में एहम भूमी का निभाई है, गौर तलब है कि GEO Science को Earth Science भी कहते हैं, इसमें प्रिथिवी संबंधी अध्यान को टामिल किया जाता है, आपको बता दें कि Southern Indian Shield Mid Archean और नियो प्रोटेरो जोई काल के बीच तयार मोबाईल बेल्ट्स को शामिल किया जाता है, इसमें उत्तर की तरफ ग्रेनाइट और नीज, वहीं दक्षिन में ग्रेनुलाइट टेरेंस पाए जाते हैं, North East के पुर्वी घाट के चारकोनाइट्स और होंडालाइट्स पाए जाते हैं, राजमहल टेप्स पुर्वी भारत में इस्तीत वॉल्कैनिक इगनियस प्रोविंस है, ये जारखंड, पश्टिम बंगाल और मेगाले के कुछ हिस्सों को कवर करता है, वहीं डेकन वॉल्कैनिक प्रोविंस दरारी उद्वेधन के कारण प्रित्वी पर आये बेसाल्टिक लावा से बने हुए टैप हैं, इनमें काली मिट्टी की प्रधानता पाई जाती है, तमाम राजनेतिक उठापटक के बीच, श्रिलंका की संसत ने रानिल विक्रम सिंखे को श्रिलंका का राष्टपती चुन लिया है, वे पुर्व राष्टपती के बचे हुए कारेकाल तक पद पर रहेंगे, 44 सालों में ये पहला मौका है जब स्रिलंका की संसत ने राष्टपती को जुना है, इससे पहले साल 1993 में राष्टपती राना सिंखे प्रेमदासा की हक्तिया के बाद स्रिलंका की संसत ने राष्टपती को जुना था, रानिल विक्रम सिंगे इस से पहले 6 बार स्रिलंका के प्रधानमंत्री रह चुके हैं उनके सामने स्रिलंका की आर्थिक संकट की चुनौती मवजूद है आपको बता दें कि स्रिलंका की संसत देश की सुप्रिम लेजिस्ट्रेटिव बॉड़ी है के पास अन्य राजनेतिक संस्थाओं के मुकाबले सबसे ज्यादा शक्तियां होती हैं स्रिलंका में राष्टपती, राज्यका, सरकार का और स्टेना का प्रमुख होता है साथ ही प्रधानमंत्री के साथ कारेकारी जिम्मेदारियां भी उसकी होती है प्रधानमंत्री संसत में सत्ताधारी दल का प्रमुख होता है श्रिलंका को ब्रिटिश रासन से साल 1948 में स्वतंदर्ता मिली थी यहां पर मुख्य रूप से तीन एथनिक ग्रूप तमिल, सिहली और मुस्लिम पाय जाते हैं दिल्ली हाई कोट ने सर्विस चार्ज के मामले में हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री को राहत दी है कोट ने CCPA यानी Central Consumer Protection Authority द्वारा जारी गाइट लाइन्स पर रोक लगा दी है कोट ने ये कहा कि रेस्टूरेंट और होटल्स को बिल में सर्विस चार्ज को मेंशन करना होगा साथ ही टेक अवे ओर्रस पर कोई सर्विस चार्ज नहीं वसुला जाएगा कोट ने इस मामले में अगली सुनवाई तक रोक लगा दी है अगली सुनवाई की डेट 25 नवंबर दी गई है दरसल CCPA ने चार जुलाई को गाइडलाइन्स जारी की थी जिसके मताबिक कोई भी होटल या रेस्टूरेंट बिल में बाई डिफॉल्ट सर्विस चार्ज को शामिल नहीं कर सकेगा साथ ही ग्रहकों से किसी अन्य नाम से सर्विस चार्ज नहीं वसूला जा सकेगा ये गाइडलाइन्स Consumer Protection Act 2019 के Section 1821 के तहद जारी की गई थी इन गाइडलाइन्स के विरोध में National Restaurant Association of India और Federation of Hotel and Restaurant Associations of India ने कोर्ट में याची का दायर की थी इन Associations का मानना है कि Service Charge Individual Policy का मामला है इसे लागू करना Illegal नहीं है साथ ही इससे सरकार को Tax भी मिलता है आपको बता दें कि CCPA का गठन Consumer Protection Act 2019 के जरिये जुलाई 2020 में हुआ था इसका मकसद ग्रहकों के अधिकारों को सुरक्षित रखना और उन्हें लागू करवाना है ग्रह मंत्राले द्वारा दी गई एक जानकारी के मुताबिक साल 2020 में 1.6 लाग से अधिक भारतियों ने अपनी नागरिकता त्याग दी है ये आकड़ा साल 2019 और 2020 के मुकाबले अधिक है सरकारी आंकडों की मुताबिक साल 2020 में नागरिक्ता छोड़ने वाले भारतियों में सबसे ज़्यादा USA गए हैं उसके बाद Australia और Canada का नंबर आता है गौर तलब है कि भारत में dual citizenship allowed नहीं है यदि कोई व्यक्ति किसी दूसरे देश की नागरिक्ता हासिल करता है तो भारत की नागरिक्ता automatically cancel हो जाती है वैशिक स्तर पर लोग बहतर जौब और living conditions के लिए अपने देश की नागरिक्ता छोड़ कर दूसरे देश में बसते हैं कई बार जलवायू परिवर्तन और राजनेतिक परिस्थितियों के चलते अपना देश छोड़ना पड़ता है एक्सपर्ट्स के मुताबिक भारत के लोग जौब और higher studies के लिए विदेशों में बसते हैं आपको बता दें कि भारतिय समिधान के भागदों में अनुच्छित 5 से 11 तक नागरिक्ता के बारे में चर्चा की गई है भारत में एकल नागरिक्ता का प्रावधान है हर वेक्ति सिर्फ भारतिय है राज्यों के लिए अलग से नागरिकता का प्रावधान नहीं है USA में हर व्यक्ति USA का और अपने राज्य का भी नागरिक होता है नितियायोग ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स का तीसरा एडिशन जारी कर दिया है ये इंडेक्स Major States, North East and Hill States और Union Territories and City States की कैटेगरी में जारी किया जाता है Major States की कैटेगरी में करनाटक ने टॉप किया है दुसरे अस्थान पर तिलंगाना और तीसरे पर हरियाना काबिश है North East and Hill States में मनिपूर ने पहला अस्थान हासिल किया है दुसरे पर उत्राखन और तीसरे नमबर पर मेगाले ने पॉजिशन हासिल की है वही Union Territories and City States की कैटेगरी में चंडी गरह अववल रहा दुसरे नमबर पर दिल्ली तो तीसरे नमबर पर अंडमान निकुबार दृपतमू ने स्थान हासिल किया है इस इंडेक्स को नीती आयोग और Institute for Competitiveness द्वारा तयार किया जाता है इनोवेशन यानी नवाचार किसी भी देश की प्रगती में बेहत अहम भूमिका निभाता है आपको बता दें कि वैश्विक नवाचार सूचकांग WIPO द्वारा Portilus Institute के सहयोग से जारी किया जाता है वैश्विक नवाचार सूचकांग 2020 में भारत को 46-वी रैंक हासिल हुई थी बीते कुछ समय से ईरोप और इवेसे में हीट वेव जैसी कंडिशन्स बन रही है 19 जुलाई को युके में तापमान 40 डिग्री सेल्शियस के पार दर्ज किया गया इसके चलते वहाँ पहली बार हीट वेव के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया इसके इतर फ्रांस, स्पेन और पुर्टगाल में 42 से 46 डिग्री के आसपास तापमान दर्ज किया गया हीट वेव की चलते फॉरेस्ट फायर जैसी घटनाओं में इजाफा हो रहा है जिसे हीट एपोकैलिप्स कहा जा रहा है वेज्यानिकों का मानना है कि हीट वेव के लिए जलवाई परिवर्तन जिम्मेदार है अध्यान की मताविक वैश्विक स्थर पर तापमान एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ चुका है इस बढ़ते हुए तापमान के चलते हवाओं का पैटर्ण बदल गया है इससे पश्चमी उरोप एक गीट डोम बन चुका है यानि एक कम दाववाला ऐसा क्षित्र बन चुका है जो कि उत्री अफ्रीका से करम हवाओं को एट्टेक कर रहा है आपको बता दें कि हीट वेव की घोषना के लिए कुछ कंडिशन्स निलधारित की गई है जब मैदानी इलाकों में तापमान 40 डिग्री से उपर और पहारी इलाकों में 30 डिग्री से उपर चला जाता है तो हीट वेव घोषित की जाती है नीती आयोग के सहयोग से उत्तरपुर्वी क्षेत्र विकास मंत्राले ने नौर्थ इस्ट रीजन के लिए जिला अस्तर पर सतत विकास लक्ष सूचकांग तयार किया है सतत विकास लक्ष या SDG इंडेक्स विकास के सोशल, हुमन, एकोनॉमिकल, इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वाइरनमेंट जैसे आधारों पर आठ पुरुवत्तर राज्यों के जिलों को मापता है यह पहली बार है जब यह इंडेक्स भारत में जीला स्तर पर तयार किया गया है यह इंडेक्स विभिन ख्षत्रों के डिवलप्मेंट के कारियर, योजनाओ के एक्जिक्यूशन, योजनाओ की उपलप्धियों की माउनिटिरिंग करने और प्षत्र में महत्वपूर्ण डिवलप्मेंट गैप को सामने लाने का एक उपकरन है यहाँ हाँ आपको बता दें कि सस्टेनेवल डिवलप्मेंट गोल 17 वैश्विक लक्षों का एक कलेक्शन है जिसे सभी के लिए एक बहतर और अधिक टिकाव भविश्य प्राप्ट करने के ब्लूप्रिंट के रुप में तयार किया गया है SDG 2015 में स्युक्त राष्ट महासभा द्वारा अस्थापित किये गये थे 2030 तक इन लक्षों को प्राप्ट करने का टार्गेट है भारत में SDG लक्षों को हासिल करने के लिए नीती आयोग जिम्मेदार है यह अलग-अलग एजन्सियों के साथ मिलकर काम करता है 22 जुलाई यानि आज ही के दिन और सठ्वे राष्टिय फिल्म पुरसकारों की घोशना कर दी गई है यह पुरसकार साल 2020 के लिए घोशित किये गए है यह अवार्स टारेक्टरेट और फिल्म फेस्टिवल्स के द्वारा घोशित किये गए है सबसे ज़्यादा फिल्म फ्रेंडली स्टेट के लिए मध्ध प्रदेश को चुना गया है वहीं Best Book on Cinema की कैटेगरी में किश्वर देशाई की किताब The Longest Kiss को चुना गया है Best Actors की कैटेगरी में हिंदी फिल्म तानहा जी के लिए एजय देवगन और तमिल फिल्म सुरा रई पुत्रू के लिए अभिनेता सुर्या को चुना गया है वहीं Best Actors की कैटेगरी में तमिल फिल्म सुरा रई पुत्रू के लिए अभिनेत्री अपर्णा बाला मुर्ली को चुना गया है Best Supporting Actors की कैटेगरी में सिवा रंजनियूम इन्नम सीला पेंगालम तमिल फिल्म के लिए लक्षमी प्रिया चंद्रमौली को चुना गया है वहीं Best Supporting Actor के लिए मल्यालम फिल्म एके अयापनम कोशियम के लिए बीजू मेनन को चुना गया है Best Direction के लिए एके अयापनम कोशियम के लिए सचिदानंद के आर को चुना गया है Best Hindi Film की कैटेगरी में तुलसी दास जुनियर को चुना गया है समाजिक मुद्दों पर बनी Best Film की कैटेगरी में Justice Delayed पर Delivered को चुना गया है सुप्रिम कोट ने अबोशन से संबंधित एक फैसला दिया है फैसले के मताबिक किसी अविवाहित महिला को सेफ अबोशन से इंकार नहीं किया जा सकता ऐसा करना उसकी नीजी स्वायतता और आजादी का हनन होगा दरसल दिल्ली हाई कोट ने इसी मामले में महिला को अबोशन के बजाए बच्चे को अडॉप्शन के लिए देने की बात कही थी इसके बाद महिला ने सुप्रिम कोट का रुख किया था गौर तलब है कि पेटिशनर एक पचीस वर्षी महिला है याजिका के मुताबिक उसके पार्टनर ने शादी से इंकार कर दिया है वह बिना शादी के बच्चे को जन्म नहीं देना चाहती इससे उसे मानसिक पीड़ा के साथ सोशल स्टिग्मा का भी सामना करना पड़ेगा साथ ही मानसिक रूप से माँ बनने के लिए वह तयार नहीं थी कोट के मुताबिक मेडिकल टर्मिनेशन ओफ प्रेगनेंसी संशोधन अधिनियम 2021 के तहत कुछ संशोधन किये गए है तहत उसकी पर्सनल लिबर्टी का हिस्सा है बिना महिला की मर्जी के उसे प्रेगनेंसी को बनाए रखने के लिए कहना उसकी बॉडिली इंटेग्रीटी का हनन होगा कोट ने एक मेडिकल बोर्ट के गठन का आदेश दिया है जिससे यहत्य किया जा सकता है कि अबोर्शन सेफ है या नहीं आपको बता दें कि मेडिकल टर्मिनेशन औफ प्रेगनेंसी एमेंडमेंट एक 2021 में 20 हफते तक की प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करने के लिए एक रजिस्टर्ड डॉक्टर की राय की जरूरत होती है 20 से 24 हफ़ते तक की pregnancy को terminate करने के लिए दो registered doctors की राय जरूरी होती है भून से संबंधित गंभीर असमाननेता के मामले में 24 हफ़ते के बाद terminate करने के लिए राज स्तरिये medical board की राय जरूरी होती है चीन की Pupils Liberation Army ने हाल ही में एक Advanced Multiple Launch Rocket System PHL-16 का परिक्षन किया यह परिक्षन शीन जी यांग शेत्र में भारती सीमा के करीब 3500 मीटर से अधिक की उचाई पर किया गया strategic point of view से यह महत्तवपून है क्योंकि चीन के द्वारा किया गया यह परिक्षन important भारती military basis को प्रभावित कर सकता है चीन की सरकारी मीडिया ने बताया कि चीन भारत चीन सीमा पर PHL-16 Advanced Multiple Launch Rocket System तेनाद कर सकता है चीन के राज्य मीडिया ने बताया कि जेड टेन अटेक हेलिकॉप्टर पहली बार अभ्यास में शामिल हुए आपको बता दें कि हाल ही में दोनों देश्मद्वारा कमांडर लेवल बात्चित का सोलहवा राउंड समाप हुआ है इस बैठक का आयोजन भारत और चीन के बीच एलेसी के पुर्वी लद्दाख वाले हिस्से में चुशुल मोल्दो बॉर्डर में हुआ 23 जुलाई को स्वतंदरता संग्राम सेनारी बाल गंगा धरतिलक की जयनती मनाई जाती है उनका जन्म 23 जुलाई 1856 को महराश्ट के रतनागिरी में हुआ था लाला लास्पत राय बाल गंगा धरतिलक और विपिन चंदरपाल को लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता था बाल गंगा धरतिलक ने नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्म सिथ अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा उन्हें साल 1916 में कॉंग्रेस के दो धड़ों अतिवादियों और उग्रवादियों के बीच समझोदा कराने के लिए जाना जाता है अप्रेल 1916 में ही उन्होंने Home Rule League की स्थापना की थी गौर तलब है कि Home Rule League की स्थापना की योजना मूल तौर पर एनी बिसन्ट की थी जहां बाल गंगाधर तिलक की, होम रूल लीग का कार्यक्षित्र, करनाटक, महरास्ट, मध्य प्रांथ और बरार था, वहीं शेस भारत, एनी बिसन के कार्यक्षित्र में था वे पहले ऐसे राष्टवादी नेता माने जाते हैं, जिन्होंने जनता से निकट संबंध बनाने के प्रयास किये उन्होंने दक्कन एजुकेशन सुसाइटी की स्थापना भी की थी, बिटिस लेखक वेलेंटाइन शिरोल ने उन्हें भारतिये असंतोस का जनक कहा था उन्होंने केसरी और मराठा जैसे अखबारों की शुरुआत की, उनकी प्रमुफ पुस्तकों में The Arctic Home in the Vedas शामिल है उन्होंने स्वतंतरता आंदोलन में एकता लाने के लिए प्रतीक के तौर पर गणेश और शिवाजी उत्तव को बड़े स्थर पर मनाना शुरू किया बिटिस सरकार ने उन पर सेडिशन के चार्जेज लगाए जिसके लिए उन्हें वर्तमान म्यामार की मांडले जेल में खेश साल की सजा काटनी पड़ी यहीं पर उन्होंने अपनी पुस्तक गीता रहस से लिखी थी हलो माई नीमें शुबा खान मैं एक यूपीएसी एस पैरेंट हूँ और मैंने स्टडी आईक्यू का यूपीएसी लाइफ कोर्स अवेल किया है यहां पर टीचर्स बहुत अच्छे हैं बहुत हेल्फुल हैं आपके डाउट तुरंद भी कोशिश किया जाता है क्लियर करने की हर स्टूडेंस को मेंटोर्स अलॉट किये जाते हैं मेरे मेंटोर का नाम है ओं रिवेदी सर्थ अच्छे हैं बहुत ही अच्छे हैं बहुत ही डाउन-to-earth हैं इवन दो हुनका वीक ओक होता है उसके बावजूद वह हमारी हेल्फ करने में कहीं नहीं चूपए अच्छे हैं इस अच्छे हैं नहीं नहीं जाते हैं आप तयारी हुई अफोड़ जाग विए विशन चूपए तैंक्यू थैंक्स लाट वान सगें Study IQ IS अब तयारी हुई अफोड़बल